भारत के दोस्त फ्रांस को नया प्रधानमंत्री मिल गया है। राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने 9 जनवरी को फ्रांस के नए पीएम का ऐलान कर दिया। चौंतीस साल के नए प्रधानमंत्री गैब्रियल अटाल फ्रांस के इतिहास में सबसे कम उम्र के पीएम हैं। नए प्रधानमंत्री एक और वजह से चर्चा में हैं। अटाल समलैंगिक यानी गे हैं। ये पहली बार है जब कोई गे फ्रांस का पीएम बना है। खबरों के मुताबिक गैब्रियल अटाल को इमैनुअल मैक्रों का खास आदमी माना जाता है। वो उनके अच्छे दोस्त भी बताए जाते रहे हैं। पीएम बनने से पहले गैब्रियल फ्रांस के इतिहास के सबसे कम उम्र वाले शिक्षा मंत्री रह चुके हैं। मीडिया रिपोर्ट्स बताती हैं कि उन्होंने बतौर शिक्षा मंत्री मुस्लिम महिलाओं और लड़कियों के परिधान अबाया को फ्रांस के स्कूलों में बैन कर दिया था। इस फैसले के बाद वो सबसे ज्यादा सुर्खियों में आए थे। कोविड के समय में उन्हें फ्रांस सरकार ने आधिकारिक प्रवक्ता बनाया था, जिसके बाद पूरे फ्रांस में लोग उन्हें जानने लगे थे। रिपोर्ट्स बताती हैं कि हाल ही में हुए सर्वेस में वो लोगों के बीच लोकप्रिय राजनेता बनकर उभरे हैं। उन्होंने कई रेडियो शोज और संसद में सहजता से काम करने वाले एक समझदार मंत्री के रूप में अपनी पहचान बनाई। इन्हें फ्रांस का तेजी से उभरता हुआ सितारा कहा जाता है। गैब्रियल ने 17 साल की उम्र में ही सोशलिस्ट पार्टी ज्वाइन कर ली थी। गैब्रियल के पिता यहूदी मूल से हैं, तो वहीं इनकी मां के पूर्वज ग्रीक रूसी थे। गैब्रियल घोषित तौर पर समलैंगिक है और वो एक फ्रेंच वकील के साथ सिविल यूनियन में रहते हैं। आपको यहां बता दें कि फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों भी सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति हैं। फ्रांस के सांसद पैट्रिक विग्नल का कहना है कि गैब्रियल अटाल 2017 वाले इमैनुअल मैक्रों जैसे ही हैं। खबरें और विदेशी एक्सपर्ट्स का कहना है कि फ्रांस में किया गया ये बदलाव इमैनुअल के किसी बड़े मकसद की ओर इशारा करता है। पेरिस में जल्द ही ओलंपिक खेल होने वाले हैं और गर्मियों में यूरोपीय संसद के चुनाव भी हैं। ऐसे में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल का अपने करीबी को पीएम बनाने का मतलब है अपनी टीम को मजबूती देना। ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि इस सप्ताह गैब्रियल की ताजपोशी के बाद कैबिनेट में भी बड़े पैमाने पर फेरबदल हो सकते हैं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे न्यूज नेशन के साथ और इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।